इंटर मैट्रिक प्रोत्साहन राशि 2022 के लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू हो गया है। जो भी छात्र इंटर या मैट्रिक में फर्स्ट या सेकेंड डिवीजन से पास है छात्र और छात्राएं, वो सभी पच्चीस हज़ार रुपये के लिए आवेदन यहाँ पे कर सकते हैं। आपको बता दें कि इंटर के साथ साथ मैट्रिक वाले भी लड़का लड़की दोनों आवेदन कर सकते हैं और इंटर में भी लड़का लड़की दोनों यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। फॉर्म भराना शुरू हो गया है। तो आइए जानते हैं लिंक यहाँ पे एक्टिव है, कैसे आपको ऑनलाइन करना है, चाहे वो फर्स्ट है या सेकेंड डिवीजन है, सभी यहाँ पे ऑनलाइन कर सकते हैं। बात करें फर्स्ट डिवीजन की, तो जैसे कि आपको फर्स्ट डिवीजन में पता है कि पच्चीस हज़ार रुपये इंटर पास को मिलता है और सेकेंड डिवीजन है तो पंद्रह हज़ार तक के आवेदन भी कर सकते हैं। और आप मैट्रिक पास है तो दस हज़ार फर्स्ट डिवीजन पे और सेकेंड डिवीजन पे आठ हज़ार रुपये के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो आप बिहार के हैं और किसी भी जाति से हैं, ठीक है, सभी जाति को आपका पैसा दिया जा रहा है, चाहे आप जनरल के हैं, ओबीसी हैं, एससी है, एसटी है, सभी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो फटाफट वीडियो को लाइक और शेयर कर दे और Online Apply शुरू हो गया, बिल्कुल ध्यान से देख लेना है, थोड़ा सा भी स्किप नहीं करना है। और खुद से यहाँ पे ऑनलाइन हाथों हाथ मोबाइल से भी कर सकते हैं या साइबर कैफे का भी सहारा ले सकते हैं। आइए जानते हैं कैसे आपको ऑनलाइन आवेदन करना है, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे देखेंगे।
तो ध्यान से समझिएगा, बिना स्किप किए हुए ऑनलाइन करने के लिए आपको बिहार हेल्प गूगल में सर्च करना है अपने मोबाइल में और यहाँ पे बिहार हेल्प डॉट इन खुलेगा। तो यहाँ पे आपको डायरेक्ट जो है स्कॉलरशिप जो है इस पर आपको क्लिक करना है और स्कॉलरशिप पे आप क्लिक करेंगे, ठीक है, तो आपके सामने ऐसा पेज खुलेगा और यहाँ पे बहुत सारी स्कॉलरशिप आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो मैं एक एक करके ध्यान से आप समझते चलिएगा, ठीक है। सबसे पहले मैं एनएसपी की बात कर लूँ, जो कि पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप है, जिसके आवेदन जो है वो अक्टूबर तक लास्ट डेट है आवेदन, ठीक है। पूरा अक्टूबर जो है आवेदन चलेगा अक्टूबर तक, और उसके बाद नवंबर में वेरिफिकेशन है। लेकिन बहुत सारे छात्र जो है इसमें गलती कर रहे हैं, बहुत सारे छात्र जो है एडमिशन नहीं लिए हैं और सोच रहे हैं एडमिशन नहीं लिए तो हम ऑनलाइन कैसे करें। तो आपको बता दें, अगर आप एडमिशन नहीं भी लिए, रजिस्ट्रेशन करा चुके हैं कॉलेज में, तो यहाँ पर आप रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, क्योंकि आपको बता दें रजिस्ट्रेशन कराने के बाद बीस से पच्चीस दिन के बाद ऑनलाइन होता है और यहाँ पे भी फिर अगर आप लेट करेंगे तो डेट जो है वो आपका ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो आप जो है वेरिफिकेशन नहीं करवा पाएंगे। अगर कोई छात्र जो है बाद में यहाँ पे मान लो कि अगस्त लास्ट में वो आ, करता है ऑनलाइन, उसके बाद जो है पच्चीस दिन के बाद जो है फिर वो आ, फिर से यहाँ पे अप्लाई करेगा। अप्लाई करने के पंद्रह से बीस दिन के बाद जो है कॉलेज में वेरिफिकेशन होगा। तो बताइए कि फिर आपका डेट रहेगा कहाँ, आपका डेट तो पार हो जाएगा। तो इसलिए आपको देरी नहीं करनी है। नीचे जाएंगे तो आपको डायरेक्ट जो है Online Apply का लिंक जो है वो यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। यहाँ से आपको जो है बिल्कुल ध्यान से पूरी वीडियो देखिएगा, यहाँ पे थोड़ा सा भी आपको मिस नहीं करना है, ठीक है। अब यहाँ से रजिस्ट्रेशन, न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। सब कुछ हम बात करेंगे, कितना पैसा मिलता है, किसको कितना पैसा मिलेगा, ध्यान से समझते चलिएगा। अब यहाँ पे देखिए ऑनलाइन करने के लिए यहाँ पे आपको ऑनलाइन पे आपको क्लिक करना है।
क्लिक करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पे आ, सारी डिटेल जो है आपको आ, मैं बता रखा हूँ पहले ही कि आपके पास टेंथ ट्वेल्थ का मार्कशीट होना चाहिए, ठीक है, आधार कार्ड होना चाहिए, बैंक अकाउंट होना चाहिए, आय प्रमाण पत्र जो है वो तीन लाख से कम का होना चाहिए, इनकम सर्टिफिकेट, तो ही आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। और बैंक अकाउंट जो है आपका बिहार का ही होना चाहिए। और सबसे बड़ी बात कि आपका जो अद, आ, आधार कार्ड है वो बिहार का एड्रेस होना चाहिए, यानी आवासीय प्रमाण पत्र आपका बिहार का ही होना चाहिए। अगर बिहार से बाहर के हैं, दिल्ली से हैं, बंगाल से हैं और बिहार बोर्ड से एग्ज़ाम दिए हैं तो आप इसके लिए आवेदन नहीं कर सकते। आप बिहार के निवासी होने चाहिए और बैंक अकाउंट आपका बिहार का ही होना चाहिए और आप सरकारी स्कूल के स्टूडेंट होने चाहिए। एक बड़ी चीज़ बता दी, लेकिन एन एस पी में, एन एस पी में ऐसा नहीं है। एन एस पी में अगर आप प्राइवेट में, ठीक है, एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, सरकारी स्कूल कहने का मतलब कंफ्यूज नहीं होना है। आपको ट्वेल्थ और टेंथ जो है वो आपको सरकारी स्कूल से पास होना चाहिए। बाकी इसके बाद जो है आप प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लें या सरकारी कॉलेज में एडमिशन लें, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, पैसा आपको मिलेगा। बारहवीं या टेंथ जो है वो सिर्फ और सिर्फ सरकारी स्कूल से पास होने चाहिए, इस बात को समझिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपको कंटिन्यू पे जाके ऑनलाइन के लिए आपको क्लिक करना है, ठीक है। जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने नया पेज खुलेगा। तो इस तरीके से आप जो है यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन पूरा कर सकते हैं। और ये आपका जो है वो आपका पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप टेंथ के लिए भी है और ट्वेल्थ के लिए भी है। अगर आप गर्ल्स या बॉयज हैं तो भी आवेदन कर सकते हैं। बस या तो आप फर्स्ट या सेकेंड डिवीजन से पास होने चाहिए और बिहार बोर्ड के स्टूडेंट होने चाहिए, तो ही आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं बिहार बोर्ड के अंतर्गत। अब आपको यहाँ पे बता दें, ठीक है, ये तो हो गया आपका एनएसपी का स्कॉलरशिप। और एक होता है फर्स्ट डिवीज़न पास करने पे और सेकेंड डिवीज़न पास करने पे बिहार बोर्ड जो है अलग से पैसा देती है, जो कि मैट्रिक वालों को दस हज़ार और इंटर वालों को पच्चीस हज़ार रुपये की राशि मिलती है। तो ये आपको बता दें कि यहाँ पे फर्स्ट और सेकेंड में, मैट्रिक में सेकेंड में आठ हज़ार और इंटर में सेकेंड में पंद्रह हज़ार की राशि मिलती है। लेकिन सेकेंड डिवीज़न सभी जाति को नहीं मिलता है, इसमें एससी और एसटी वाले ही शामिल होते हैं सेकेंड डिवीज़न वाले में, ठीक है। बाकी सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट डिवीज़न वालों को होता है। तो इसका ऑनलाइन जो है अभी शुरू होना बाकी है, ठीक है। ये आपका जो है बिहार बोर्ड e kalyan के तहत देगी, इसमें अभी कुछ दिन बाकी है, लेकिन ये भी आपका जल्द जो है शुरू होने जा रहा है। तो यहाँ पे सारी जानकारी दी गई है। आप गर्ल्स या बॉयज़ ज़रूर से ज़रूर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आज ही करवा लें, खुद से करें या आप साइबर कैफे जाके करवा लें, क्योंकि ये मौका निकल जाएगा तो आप फिर पूछते रह जाओगे क्या ये लड़का के लिए है या लड़की के लिए है, और ऐसे ही समय आपका निकल जाएगा, ठीक है गाइज। बने रहे चैनल पे, जो भी अपडेट आएगी इस चैनल पे आपको मिलती रहेगी। Thanks for watching this video. Video को अधिक से अधिक शेयर जरूर करें।